दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि आज 17 दिसंबर है और 17 दिसंबर के दिन Supreme Court में जो है EMI Moratorium के ऊपर जितनी भी याचिकाएं दी गई है उनके ऊपर सुनवाई होनी थी। कुल मिलाकर 22 याचिकाएं जो है Supreme Court में EMI Moratorium के ऊपर दी गई हैं, चाहे वो वो आरबीआई की तरफ से हो, चाहे फिर वो बोरोवर की तरफ से हो या जो बैंकिंग जो एसोसिएशन है उसकी तरफ से हो, उन सब के ऊपर आज सुनवाई हुई। अगर मैं डिटेल वाइज एक एक चीज़ आपको बताऊँगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। इस वीडियो में आपको जो मेन मेन पॉइंट हैं, किस वकील ने क्या बोला, क्या पक्ष किसने रखा, वो सारा इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और आखिर में आपको बताने वाला हूँ कि Supreme Court ने EMI Moratorium के ऊपर आज क्या फैसला दिया है। नमस्कार भाइयों, मेरा नाम है संदीप दर्रा, आप सब देख रहे हैं Tech Budhi. आज इस वीडियो में जानेंगे कि EMI Moratorium के ऊपर जो 17 दिसंबर को Supreme Court में सुनवाई हुई 22 याचिकाओं के ऊपर, उसमें Supreme Court ने क्या फैसला रखा है और वकीलों ने अपनी तरफ से क्या पक्ष रखा है। सबसे पहले बता देता हूँ कि इस जो EMI Moratorium में जो केस चला हुआ इस पर बहुत सारी डेट अब तक सुनवाइयाँ हो चुकी हैं और जो भी बोरोवर हैं जिन्होंने लोन ले रखा है सभी इंतजार करें कि इसके ऊपर फैसला आए। लेकिन आज फाइनली वो दिन आया जब लगा कि इसके ऊपर फैसला आएगा। तो मैं सबसे पहले बता देता हूं कि बोरोवर की तरफ से जो बड़ी बड़ी वकील थे उन्होंने पक्ष रखा है कि आरबीआई ने रिस्ट्रक्चरिंग का जो फ्रेमवर्क है उसको जो प्रस्ताव दिया है तो उसको थोड़ा इजी बनाना चाहिए। और वहीं जो बोरोवर की पक्ष की तरफ से वकील ने कहा है कि जो पेनल्टी आप आज के टाइम में ग्राहकों के ऊपर लगा रहे हैं, जो EMI नहीं दे पा रहे हैं, पेनल्टी या जो भी आप बाउंस चार्जेस जो लगाते हैं उसको माफ़ कर देना चाहिए, वो नहीं लगना चाहिए। हालांकि अभी भी जो Supreme Court का ऑर्डर है कि एनपीए में नहीं जाएंगे अकाउंट, वो तो सही है, लेकिन दूसरी तरफ बैंक और जो एनएफसी जो कंपनीज़ हैं, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज़ हैं, वो जो अभी भी आज की डेट में जो है कस्टमरों के ऊपर जो है पेनल्टी और बोनस चार्जेस लगा के जो है काफ़ी बड़ी अमाउंट जो है कस्टमर के ऊपर लगा रहे हैं। तो इसके ऊपर जो वकील ने कहा है कि Supreme Court को कि Supreme Court को आरबीआई को ये गाइडलाइन देनी चाहिए कि सारी चीज़ें जो है बैंकों के पास नहीं होनी चाहिए, कुछ जो पावर है वो आरबीआई के पास या फिर डिजास्टर मैनेजमेंट के एक्ट के तहत जहां पर जो है सरकार एमएचए जो है अपनी गाइडलाइन देता है कि हाँ भाई ये जो रूल है लगेगा। जैसे कि आप कहीं भी भूकंप या बाढ़ आ जाता है वहाँ पर जो सुविधाएं दी जाती हैं, इस टाइम पे कोविड जो काल है, जो ये वायरस का जो टाइम चला हुआ है, ये भी एक तरीके से डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत आता है, क्योंकि किसी को ये नहीं पता था कि ये टाइम आने वाला है। दूसरी तरफ दूसरे जो आरबीआई के वकील थे उन्होंने ये कहा कि आरबीआई ने जो रिस्ट्रक्चरिंग फ्रेमवर्क जो है वो दिया है उसको अब इजीली अवेलेबल करवा दिया गया है, उसके लिए जो शर्तें थी उसको कम कर दिया गया है, आप इजीली उसको अवेलेबल कर सकते हैं, इजीली उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप बैंक की बात करें या नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है उनकी बात करें, आप सबको अप्लाई कर सकते हैं। वहीं एक तरफ से वकीलों ने यह भी कहा कि आरबीआई ये कहता है कि दो करोड़ तक जिनके लोन है उनका जो इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट है उसको माफ़ कर दिया गया है और एक्स ग्रेसिया की जो स्कीम है उसके तहत उनको अभी रिफंड भी किया जा रहा है। तो इसके ऊपर आरबीआई को जो वकील थे उन्होंने ये कहा है कि भाई आप ये जो लिमिट है दो करोड़ तक ही क्यों है, दो करोड़ से ऊपर के जो बोरोवर हैं उनको इसका लाभ क्यों नहीं मिल सकता, उन लोगों ने क्या बिगाड़ा है? क्योंकि फिलहाल जो काम और जो व्यापार है या नौकरियां हैं जो सभी लोगों के गए हुए हैं, उसमें ये जो स्कीम है जो आपने एक्स ग्रेशिया करके जो स्कीम दी थी ये सबको मिलना चाहिए। यही आरबीआई ने कहा है कि आने वाले टाइम में हम इसके ऊपर विचार करेंगे और बहुत सारे पक्ष जो वकीलों ने रखे हैं कि भाई जो छोटे बोरोवर हैं जिन्होंने एक लाख का लोन लिया, दो लाख का लिया, चार लाख का है, पाँच लाख का जो पर्सनल लोन लिया है, क्रेडिट कार्ड से लोन लिया है, ऐप से लोन लिया है, उनको रिप्रेजेंट करने के लिए कोई भी स्पेशल वकील आज की डेट में Supreme Court में नहीं है। क्योंकि इसका कारण सबसे बड़ा ये है कि जो छोटा बोरोवर है जिसने कम लोन लिया है वो सारे एक इकट्ठे नहीं हो पा रहे, इकट्ठे हो गए वो अपने लिए लड़ाई नहीं लड़ पा रहे। तो ऐसे में जो है Supreme Court को, आरबीआई को उन बोरोवर के बारे में भी सोचना चाहिए कि उनके पास आज की डेट में जो है खाने के लिए भी पैसे नहीं है, तो वो आपके जो ईएमआई का पैसा कैसे भरेंगे। बहुत सारे वकीलों ने इसके ऊपर ये दलील दी है कि भाई EMI Moratorium जो एक्सटेंड होना चाहिए और जो बोरोवर है उसको इसका बेनिफिट मिलना चाहिए, क्योंकि आज की डेट में जो अर्थव्यवस्था है अकेले हमारे देश में ही नहीं पूरे विश्व में जो इस कोविड के चलते जो है अर्थव्यवस्था चरमरा गई है, काम धंधे चौपट हो गए, बड़े बड़ी कंपनियां बंद हो गई हैं, तो ऐसे में एक छोटा बोरोवर जो है बेचारा वो आपकी ईएमआई कैसे भर पाएगा। और जिस तरीके से नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियां हैं या जो आपके बैंक है जो पेनल्टी और इंटरेस्ट चार्ज लगा रहे हैं, आने वाले टाइम में वो लोग आपका जो ईएमआई पे नहीं कर पाएंगे। इन सबको रोकना होगा क्योंकि कहीं ना कहीं हर एक चीज़ का एक अंत हमें करना होगा। तो वकीलों ने बहुत सारा आग्रह किया है Supreme Court से कि Supreme Court को, माननीय Supreme Court को ये सोचना चाहिए कि जो बोरोवर है वो कैसे पे कर पाए। अगर किसी ने पचास हज़ार का लोन लिया था और आज की डेट में बैंक या जो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी उन्होंने चार्जेस लगा के, पेनल्टी लगा के उस पचास हज़ार के लोन को दो लाख रुपए कर दिया है, तो किस तरीके से वो व्यक्ति जो है आपका लोन भर पाएगा, क्योंकि उसके पास तो आज की डेट में अपना घर चलाने के लिए इनकम भी नहीं है। यही एक वकील ने यह भी कहा कि जो एडवोकेट कपिल सिब्बल हैं वो आज की जो हेयरिंग थी उसको ज्वाइन नहीं कर पाए थे, तो अपना जो उनका पक्ष है उसको सबमिशन नहीं कर पा रहे थे, तो उसके लिए Supreme Court ने बोला कि कपिल सिब्बल अपना जो हियरिंग का जो सबमिशन है उसको दे देंगे, उसको कंसीडर कर लिया जाएगा। और सबसे आखिर में जो है Supreme Court ने यह कहा कि उसने सारी हियरिंग सुन ली है, सभी पक्षों की बात सुन ली है और Supreme Court के जो जज थे, जो बेंच थी, उसने जो अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। अब मेरे हिसाब से मुझे ये लगता है कि इसके ऊपर कोई और सुनवाई नहीं होगी, क्योंकि अब Supreme Court ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। और ऐसे में होता ही है कि जो बेंच होती है, जो जज होता है, वो सारे पक्ष को बहुत ही बारीकी से समझने के बाद और सोचने के बाद जो अपना फैसला देता है, दो दिन में भी दे सकता है, पाँच दिन में भी दे सकता है, हफ्ते में भी दे सकता है, हो सकता है दो हफ्ते में भी दे दे। तो ये आज का मुख्य जो पॉइंट था इस जो आज की सत्रह दिसंबर की जो सुनवाई थी EMI Moratorium की, कि बैंकों को जो है सारी पावर नहीं देनी चाहिए। आरबीआई को जो है गाइडलाइन जो है छोटे बोरोवर उनके लिए भी लेके आनी चाहिए, उनको ईजिली जो है इसमें रियायत मिलनी चाहिए, क्योंकि ये जो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत आता है और इसमें सरकार को भी दखल करना चाहिए और Supreme Court को जो बोरो उनके बारे में सोचना चाहिए। Supreme Court ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है, आने वाले कुछ टाइम में इसके ऊपर फैसला जरूर आएगा, जब मैं डिटेल वीडियो जरूर लेके आऊँगा। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें और वीडियो देखते रहते अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल बटन है उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर जरूर करें।